तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है crime tak की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी, अपना और अपनों का ख्याल रख रही होगी। 29 मई 2022, 29 मई 2022, Sunday का दिन था, शाम के ठीक पाँच बजे थे। पंजाब के मानसा इलाके के मूसेवाला गांव में एक शूट आउट हुआ, जिसमें लॉरेंस बिश्नोई गैंग के खास गुर्गे गोल्डी बराड़, जो कि कनाडा में कहीं छुपा बैठा, उसके इशारे पर गोलियां चली और पंजाबी सिंगर देश विदेश में बेहद मशहूर Sidhu Moosewala की मौत हो गई। 29 मई 2022 Sunday का दिन, शाम के पांच बजे। इसकी पूरी कहानी डिटेल में आपको सुना रखी है। Sidhu Moosewala की मौत के छह सौ अट्ठावन दिन बीत जाते हैं, six five eight days, six hundred and fifty eight days. छह सौ अट्ठावन दिन के बाद सेवनटीन्थ मार्च 2024, 17 मार्च 2024, Sunday का दिन और पांच बजे, लेकिन सुबह के, मूसेवाला गांव से कुछ दूरी पर भटिंडा, और भटिंडा के एक हॉस्पिटल जिसका नाम है Jindal heart institute and infertility centre, यहाँ एक बच्चे का जन्म होता है और उस बच्चे का नाम रखा जाता है शुभदीप सिंह। अब ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं, उसकी वजह यह है कि कुछ वक्त पहले एक खबर आई थी कि Sidhu Moosewala की मौत के बाद उनके माँ-बाप ने तय किया कि वो जूनियर Sidhu Moosewala को इस दुनिया में लाएंगे। Sidhu Moosewala इकलौता बेटा, अपनी माँ चरण कौर और पिता बलकौर सिंह का। अब बलकौर सिंह की उम्र 60 साल, अभी रिटायर हुए हाल में, और उनकी माँ चरण कौर की उम्र 55 साल। Sidhu Moosewala इकलौता बेटा था। उसके बाद इस उम्र में अमूमन माँ बाप लोग बनते नहीं और बनना बहुत मुश्किल होता है, फिजिकली बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं। तो यहाँ क्यों ऐसी ज़रूरत पड़ी, आज ये पूरी कहानी आपको सुनाने जा रहा हूँ। और उसकी वजह यह है कि इस Sidhu Moosewala के लौट आने के छह सौ अट्ठावन दिन के बाद की जो कहानी है, वो कहानी एक कसम की कहानी है, बल्कि दो कसम खाई गई थी और उसी एक कसम का नतीजा है कि छह सौ अट्ठावन दिनों के बाद Sidhu Moosewala लौट आया। तो Sidhu Moosewala एक गैंग वॉर का शिकार हुए। हालांकि Sidhu Moosewala की मौत के बाद ये भी सवाल उठा कि दो गैंग के बीच लड़ाई उनकी मौत की वजह थी। Kuku Fm के ऑडियो लर्निंग एप्लीकेशन पर Sidhu Moosewala अ क्रिमिनल और अ रिवोल्यूशनरी, ये एक पूरा ऑडियो लर्निंग एप्लीकेशन में मौजूद है, पूरी सच्चाई। तो आप Sidhu Moosewala के बारे में ये सच्चाई Kuku Fm के ऑडियो लर्निंग एप्लीकेशन पर सुन सकते हैं। तो Kuku Fm देश का बेस्ट ऑडियो शो प्लेटफॉर्म है। Kuku Fm हर महीने बयालीस सौ घंटे के कंटेंट्स के साथ सामने आता है और इस पर दस हज़ार से ज़्यादा ऑडियो बुक हैं जिसे आप कभी भी कहीं भी किसी भी ज़ुबान में सुन सकते हैं, ख़ासतौर पर हिंदी में। इसमें biography, business, crime, entertainment, politics तमाम बुक हैं। साथ ही crime tak फैमिली के लिए इस वक्त एक ख़ास ऑफर है। Kuku Fm ऐप के पहले महीने के सब्सक्रिप्शन पर पूरी crime tak फैमिली के लिए सत्तर परसेंट डिस्काउंट है। यानी पहले महीने के लिए सिर्फ उनतीस रुपये में आपको दस हज़ार ऑडियो बुक का ऐसा खजाना मिलेगा जिसे आप जब चाहें जहां चाहें सुन सकते हैं और अपना ज्ञान बढ़ा सकते हैं। ये वीडियो जो आप देख रहे हैं ये खुद बलकौर सिंह यानी Sidhu Moosewala के पिता ने सोशल मीडिया पर अपलोड किया था और उसमें उन्होंने पहली बार ये ऐलान किया था कि कैसे उनकी ज़िंदगी में Sidhu Moosewala लौट आया। सत्रह मार्च की सुबह। इत्तेफाक देखिए कि जब Sidhu Moosewala की मौत हुई तब भी Sunday था और छह सौ अट्ठावन दिन के बाद जब Sidhu Moosewala की मां ने अपनी कोख से एक और बच्चे को जन्म दिया तब भी Sunday था। Sidhu Moosewala की मौत शाम पांच बजे हुई थी। इस जूनियर Sidhu Moosewala का जन्म पांच बजे सुबह को हुआ। तो वक्त एक इत्तेफाक, दिन एक इत्तेफाक, तारीख अलग अलग। तो अब सवाल यह है कि इस उम्र में साठ और पचपन साल की उम्र में बलकौर सिंह और चरण कौर ने ये क्यों फैसला लिया था? तो इसकी जो पूरी कहानी है Sidhu Moosewala की फैमिली के हवाले से, और हमारे एक मानसा में बड़े सुलझे हुए रिपोर्टर हैं अमरजीत सिंह। अमरजीत सिंह का Sidhu Moosewala के परिवार से बड़ा करीबी रिश्ता है। तो उन्होंने जो सारी जानकारी दी उसके बाद ये एक बेहद मार्मिक कहानी सामने आई। उनतीस मई को Sidhu Moosewala को मारा गया और उसके दो दिन के बाद इकतीस मई दो हज़ार बाईस को मूसेवाला गांव में ही Sidhu Moosewala की चिता सजी, अंतिम संस्कार हुआ। आज उस जगह पर एक आदम का तस्वीर लगी है Sidhu Moosewala की, ये फोटो भी आप देख सकते हैं। तो उनतीस मई की मौत के बाद इकतीस मई को जब चिता सजी और उसी चिता पर बलकौर सिंह ने दो प्रतिज्ञा ली थी, दो कसम खाई। एक ये कि वो अपने बेटे के कातिल को कानून से सज़ा दिलाने के लिए आखिरी सांस तक लड़ेंगे और जब तक उसके कातिलों को उसके गुनाहों की सज़ा नहीं मिलेगी वो इस इंसाफ के लिए लड़ते रहेंगे। ये दोनों मियाँ बीवी ने कसम खाई थी, यानी Sidhu Moosewala की माँ ने और पिता ने। इसके बाद उन्होंने दूसरी कसम खाई और उन्होंने कहा कि अब वो अपनी ज़िंदगी में एक और Sidhu Moosewala को लाएंगे। उस वक्त बहुत सारी ये बात हुई थी कि मौत के बाद कैसे ये ख्याल आया, लेकिन उन्हें लगा था कि अब उनकी उम्र है, क्या पता अपने देश में तो कानून का आपको पता है आलम क्या है, बरसों बीत जाते हैं मुकदमों की सुनवाई, अदालतों के चक्कर काटते हुए। लेकिन इन दोनों पति पत्नी का सिर्फ एक ही सपना था कि वो अपने बेटे के कातिलों को सज़ा मिलते हुए देखें और उसके लिए लड़ें। लेकिन बीच में इन्हें डर भी था कि उम्र आड़े आ रही है, बीस बीस तीस तीस साल मुकदमे के फैसले में लग जाते हैं। तभी उन्होंने सोचा कि क्यों नहीं एक जूनियर Sidhu Moosewala को लाया जाए और उसके जरिए अगर उन्हें कुछ होता है तो आगे की लड़ाई वो लड़े। लेकिन कैसे? 2023 में बलकौर और बलकौर सिंह जी और चरण कौर पति पत्नी दोनों विदेश जाते हैं, फॉरेन कंट्री, कुछ महीनों के लिए। वहां जाने के बाद वो डॉक्टरों से कांटेक्ट करते हैं, डॉक्टर से पूरी बातचीत करते हैं और वो अपनी कसम और ख्वाहिश बताते हैं। वो बताते हैं कि उन्हें फिर से एक औलाद चाहिए। क्योंकि Sidhu Moosewala इकलौता बेटा था, Sidhu Moosewala के जाने के बाद पूरा घर आंगन सब सूना हो चुका था, तब वो यादें भी वापस लानी थी। डॉक्टरों ने चेक किया और उन्होंने कहा कि आपकी उम्र और सेहत को देखते हुए इस उम्र में प्रेगनेंसी मुश्किल हो सकती है, जान को खतरा हो सकता है। बलकौर सिंह अपनी पत्नी को खतरे में भी नहीं डालना चाहते थे। तो यहाँ पर साइंस ने मदद की। साइंस ने इनकी प्रतिज्ञा को पूरी करने में एक अहम रोल प्ले किया और उस साइंस के जरिए डॉक्टरों ने कहा कि आप बिल्कुल जूनियर Sidhu Moosewala को इस दुनिया में ला सकते हैं। और उसके बाद उन्होंने आईवीएफ के बारे में उन्हें जानकारी दी। आईवीएफ एक तरह का टेस्ट ट्यूब बेबी, इसमें होता यह है कि किसी महिला के एग को, विमेंस के एग को, जो मेल का स्पर्म होता है उसको लैब में फर्टिलाइज करने के बाद जब एक भ्रूण तैयार हो जाता है तो फिर उसे वापस उस महिला के गर्भाशय में डाल दिया जाता है और इसके बाद फिर धीरे-धीरे वो जैसे आम बच्चों की का वो परवरिश होती है गर्भ के अंदर, वैसे वैसे होता है और फिर डिलीवरी या तो सिजेरियन या फिर ऑपरेशन के बिना भी। लेकिन आईवीएफ में भी बहुत सारी चीज़ें हैं। एक तो महंगा भी है, लेकिन महंगाई से ज़्यादा ये है कि कई बार नाकाम होता है। लेकिन उस डॉक्टर की सलाह को मानी दोनों ने वापस इंडिया आते हैं। उसके बाद इंडिया आने के बाद बेस्ट आईवीएफ से कांटेक्ट करते हैं और आखिरकार उनकी खोज जाकर ख़त्म होती है भटिंडा के Jindal heart institute and infertility centre पर। यहाँ के डॉक्टर से कांटेक्ट करते हैं। इसके बाद लगातार डॉक्टर घर आते हैं, प्रोसेस शुरू होता है और इस प्रोसेस के शुरू होने के बाद धीरे धीरे उस गर्भाशय में ये जो आईवीएफ के थ्रू सारी चीज़ें सही जाती हैं। और आखिरकार डॉक्टर की देखरेख में सत्रह मार्च Sunday की सुबह पाँच बजे इसी भटिंडा के इसी अस्पताल में जूनियर Sidhu Moosewala का जन्म होता है। बाप और माँ इतने खुश हैं कि उसके बाद अस्पताल में मिठाई बांटते हुए, मिठाई खिलाते हुए, डॉक्टरों की टीम को अपने बेटे को गोद में लिए हुए और सोशल मीडिया पर खुद वो ये तस्वीरें डालते हैं, ऐलान करते हैं एक तरह से कि देखो, तुम ज़माने वालों ने, दुश्मनों ने छीन लिया मुझे इससे मेरा बेटा और मेरा बेटा आज वापस आ गया। बलकौर सिंह जी ने एक बात कही थी कि अगर Sidhu Moosewala जिस तरीके का इंसान था कि अगर कातिल उससे मिल चुका होता मारने से पहले तो शायद मारता ही नहीं, लेकिन जिन लोगों ने भी वहाँ पे जो शूटर आए थे, गोली चलाई, वो Sidhu Moosewala को जानते ही नहीं थे। वो तो अपने आका, अपने डॉन के हुक्म का पालन कर रहे थे। उन्होंने एक सुपारी दी, उन्होंने जाकर गोली चला दी। पर उनका दावा और यकीन था कि अगर वो कातिल एक बार Sidhu Moosewala से बात कर लेते तो शायद अपना इरादा बदल देते, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। तो अब ये तस्वीरें आ गई। जैसे ही Sidhu Moosewala के पैदा होने के बाद मूसेवाला गांव में पहुंची, उस गांव में खुशी की लहर दौड़ गई। लोगों ने गुलाल से, ढोल ताशे से जश्न मनाया और हर एक ने कहा कि इस बच्चे में उन्हें सिद्धू का चेहरा नजर आ रहा है। और इत्तेफाक देखिए कि बिना सोचे समझे उन्होंने उस वक्त जो पैदा हुआ तो पहला नाम ही था शुभदीप सिंह। Sidhu Moosewala जब 1993 में पैदा हुआ तब उसका नाम शुभदीप सिंह ही था। हालांकि बचपन में उसे लोग गग्गू कहकर पुकारा करते थे। फिर धीरे धीरे गग्गू बड़ा हुआ, स्कूलिंग वहीं मानसा से किया, मूसेवाला में रहा, पला बड़ा, उन्हीं गलियों में खेला। ये सारी गलियों की भी तस्वीरें थी। उसके बाद वो लुधियाना पहुंचता और इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेता है, वहाँ से इंजीनियरिंग की पढ़ाई करता है। वहीं से उसको मौसीकी यानी संगीत का शौक हुआ और फिर वो कनाडा पहुंच जाता है आगे की पढ़ाई के लिए। लेकिन कनाडा में पढ़ाई करने जब पहुंचा तो उसे वहाँ देखा कि कैसे पंजाबी म्यूज़िक जो है, पंजाबी पॉप, पंजाबी सूफी, बाकी सारी चीज़ें कनाडा में बेहद सुनी और सराही जाती है। तो कनाडा पहुंचने के बाद पहली बार Sidhu Moosewala को इस बात का एहसास हुआ और उसी के बाद सिद्धू वापस जब 2018 में पंजाब लौटता है और फिर अपने पिता से कहता है कि मैं म्यूज़िक में अपना करियर बनाऊंगा। उसके बाद Sidhu Moosewala के कई एल्बम आते हैं और धीरे-धीरे Sidhu Moosewala की पहचान भारत से निकलकर Canada, America, Europe, Australia, UAE हर तरफ फैल जाती है।
और देखते ही देखते Sidhu Moosewala एक बहुत बड़ा स्टार, एक बहुत बड़ा सिंगर बन जाता है। 2018 से शुरू हुआ यह सफ़र 21 तक बिल्कुल ठीक चल रहा था। यहाँ तक कि मशहूरियत इतनी थी, मकबूलियत इतनी थी, पॉपुलैरिटी इतनी थी कि पंजाब विधानसभा चुनाव में Sidhu Moosewala को टिकट दे दिया कांग्रेस ने और चुनाव में खड़ा भी हुआ। लेकिन अफसोस Sidhu Moosewala की जीत नहीं हो पाई, वो हार गए। लेकिन फिर भी म्यूज़िक का कारोबार चलता रहा। लेकिन इसी दौरान गैंग वॉर एक अलग कहानी लिख रहा था। पंजाब में बम्बीहा गैंग और इधर लॉरेंस बिश्नोई जो नया नया तिहाड़ से अब उठकर पंजाब में अपनी पकड़ बना रहा था, इन लोगों में दुश्मनी हो गई। बम्बीहा गैंग, बम्बीहा नाम से Sidhu Moosewala ने गाना गा दिया। लॉरेंस और बाकी लोगों को लगा कि ये गाने से बहुत पैसे कमा रहा, उन्होंने उससे पैसे मांगे। Sidhu Moosewala ने मना कर दिया। ये सारी कहानी आपको डिटेल में सुनाया। लेकिन फिर ये दुश्मनी बढ़ती गई और फिर लॉरेंस बिश्नोई ने तिहाड़ जेल से एक रोज़ इशारा किया। कनाडा में कहीं छुप कर बैठे गोल्डी बराड़ ने इस इशारे के बाद एक टीम तैयार की वहीं बैठे बैठे, और उस टीम को यहाँ पर उसके बाकी गुर्गों ने अमल में लाया। और फिर 29 मई 2022 को मूसेवाला के गांव में जब मूसेवाला अपने घर से निकले तो फिर पीछा कर गोलियां चलाई और मूसेवाला की मौत हो गई। तो मूसेवाला की मौत के बाद दो जो कसम थी उसमें से एक कसम तो पूरी हो गई, जूनियर मूसेवाला लौट आया। और इस मूसेवाला के साथ जो वीडियो जारी किया है उसमें वो जो गाने के बोल है वो सारे बोल माँ और बच्चे के ही ऊपर है, जो खुद Sidhu Moosewala की आवाज़ में है। तो एक कसम पूरी हो गई, लेकिन दूसरे कसम का क्या जो Sidhu Moosewala के पिता बलकौर सिंह ने मूसेवाला की चिता पर खाई, वो ये कि जब तक वो अपने बेटे के केस में इंसाफ नहीं दिलाएंगे उसे, जब तक उसके कातिलों को सज़ा नहीं मिलेगी, वो आखिरी दम तक लड़ेंगे। तो उस केस की कहानी फ़िलहाल ये है कि मामला एनआईए को सौंप दिया गया था। एनआईए ने चार्जशीट भी दाखिल कर दी, कई लोग पकड़े गए, जेल के अंदर हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें अधूरी हैं। उसकी वजह ये है कि इस केस का जो मास्टरमाइंड है, जिसके इशारे पर, जिसके हुक्म पर एक नौजवान सिंगर को इस तरह मारा गया, जिसकी मौत हुई, वो आज भी आज़ाद है, आज भी खुला है और आज भी वो कनाडा में कहीं छुप कर बैठा है, यानी गोल्डी बराड़। तो उनके पिता का कहना है कि इस मामले में जो हमारी एजेंसियां हैं सुस्त हैं, अगर वो कोशिश करें तो ऐसे लोगों को लाया जा सकता है। ऐसे बहुत सारे लोगों को हम पहले लेकर आए हैं, लेकिन पता नहीं क्या ऐसी वजह है कि उन्हें लगता है कि इसे इंसाफ मिलने में देरी हो रही है और उन्हें डर इस बात का है कि पता नहीं वो अपने जीते जी अपने बेटे के कातिलों को सज़ा दिला पाएंगे कि नहीं। और शायद इसी डर ने जूनियर Sidhu Moosewala को वापसी कर दी है। मूसेवाला लौट आया, कायदे से कहें तो। शुभदीप सिंह नाम है। अब आगे चलकर इस जूनियर Sidhu Moosewala पे हर एक की नज़र होगी। जो पास्ट में जो कुछ हुआ उस बात का एहसास बलकौर सिंह और चरणजीत कौर को भी है, चरण कौर जी को।
तो इसलिए ये सारी चीज़ें भी हैं जिसको देखना है। लेकिन वाकई दाद देनी पड़ेगी इन इन माँ बाप को। ऐसे हालात में जब एक जवान बेटे की अर्थी एक बुज़ुर्ग बाप के कांधे पर जाए और वो माँ बाप हिम्मत ना हारे और चैलेंज करें, ये ना सोचे ज़माना क्या कहेगा, साठ और पचपन की उम्र में फिर से अपने बेटे को वापस इस दुनिया में लाने की कसम खाएं और लाएं और फिर उसी के ज़रिए अधूरे इंसाफ को पूरा करने की हसरत रखें। ऐसी मार्मिक कहानियाँ बहुत कम मिलती हैं। सलाम है इस दोनों माँ बाप के जज्बे को जिन्होंने ये सोचा और न सिर्फ सोचा, उसे अमल में लाया और उसे पूरा कर दिखाया। तो मेरी भी यही दुआ है कि जूनियर Sidhu Moosewala तंदुरुस्त रहे, अच्छा रहे, अपनी माँ बाप की उम्मीदों पर खरा उतरे और माँ बाप को अपने बेटे के कातिलों को जो सज़ा दिलाने की उम्मीद है वो उम्मीद भी जल्दी पूरी हो। यह ना हो कि बरसों लग जाएं, फिर ऐसे मामले में इंसाफ का कोई मतलब नहीं रह जाता। तो ये चंद तस्वीरें, झलकियाँ, ये सब जूनियर Sidhu Moosewala की। ये अभी भी बठिंडा के अस्पताल में है, चूँकि सिजेरियन है, ये आईवीएफ के थ्रू हुआ है, लेकिन ये है कि जो रिपोर्ट है बिल्कुल ठीक ठाक है। तो बहुत जल्दी ये लोग अपने गांव लौटेंगे और गांव में मूसेवाला में जो तमाम पड़ोसी हैं, रिश्तेदार हैं, वो इन दोनों तीनों का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। उसकी वजह ये है कि करीब छः सौ अट्ठावन दिन के बाद ये पैदा हुआ है और इन दो सालों में बहुत सारी चीज़ें बदल गई और शायद अब उस आंगन में, उस घर में जहाँ Sidhu Moosewala का जन्म हुआ, वो बड़ा हुआ, एक बार फिर से वो खुशियाँ लौट आए जिन खुशियों को कुछ लोगों की नज़र लग गई थी। तो आज इस कहानी में इतना ही, लेकिन वाकई इस माँ बाप के जज्बे को सलाम। साथ ही crime tak फैमिली के लिए इस वक्त एक ख़ास ऑफर है। Kuku Fm ऐप के पहले महीने के सब्सक्रिप्शन पर पूरी crime Tak फैमिली के लिए सत्तर परसेंट डिस्काउंट है। यानी पहले महीने के लिए सिर्फ उनतीस रुपये में आपको दस हज़ार ऑडियो बुक का ऐसा खजाना मिलेगा जिसे आप जब चाहें जहां चाहें सुन सकते हैं और अपना ज्ञान बढ़ा सकते हैं। तो कहानी ख़त्म करूं उससे पहले वही अपना सिलसिला, आज स्वाति मलिक इनका बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे स्वाति। और ये मोहित मलिक जी की वाइफ हैं, and thank you so much Mohit भाई इस मेल के लिए। फैज़ान अंसारी का भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे फैज़ान। विशाल शाह और विकास दुबे, इन दोनों की भी आज, इन दोनों का जन्मदिन है, तो विशाल भाई एंड विकास दुबे जी, आप दोनों को जन्मदिन की बहुत बहुत मुबारक बधाई। भेजा है ऋतिक दुबे ने। हर्षिका यादव का भी आज बर्थडे है, तो हैप्पी बर्थडे हर्षिका। और ये पूजा और अजय यादव जी की बिटिया है और भेजा है पिंटू यादव ने। सोनू राजपूत, इनका कल बर्थडे था, तो belated happy birthday Sonu. Sabir Ansari का आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे साबिर। इसके अलावा शहनाज प्रवीण और राकिब मेनन शाह, इन दोनों की एनिवर्सरी आज, तो आप दोनों को बहुत बहुत मुबारक बधाई।
तो कहानी में आज इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी कल रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा।